हलो बच्चों मैच सोलंपियाड का सबसे अच्छा कोश्चन फिर से लेकर आएं बहुत ही छोटा कोश्चन है और बहुत ही अच्छा कोश्चन है बच्चों आप देख सकते हैं x upon y plus y upon x is equal to 2 है और आपसे पूछा गया है x minus y क्या होगा बच्चों अगर आप यह सवाल नहीं लगा सकते ना तो फिर आप कोई भी सवाल नहीं लगा सकतेगी यह इतना असान है कि इसको आप बहुत आराम से लगा लेंगे ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है lcm लेना है y और x का lcm क्या होगा x y हो जाएगा उसके बाद y का हम इसमें divide करेंगे तो क्या पाएंगे x x का numerator में multiply करिए तो x square हो जाएगा फिर plus लगाईगे फिर x का इसमें divide करेंगे y बचे का x कर जाएगा y का y में into करेंगे तो यहाँ y square हो जाएगा और यहाँ पहले से क्या है 2 है अब आपको क्या करना है बच्चो इसके upon 1 मानना है और cross multiply करना है क्या करना है cross multiply तो x square plus y square का 1 में into करेंगे तो क्या हो जाएगा x square plus y square और x y का 2 main 2 करेंगे तो क्या हो जाएगा 2 x y हो जाएगा ना अब 2 x y को left में ले आइए x square plus y square minus cut 2 x y is equal to 0 हो जाएगा क्या हो जाएगा 0 और आप देख सकते हैं algebraic identity का formula है बच्चो a square plus b square minus 2 a b है ना तो इसको हम क्या लिख सकते हैं a minus b का whole square यानि x minus y का whole square is equal to 0 अब square root ले ले लेंगे बच्चो दोनों तरफ क्या ले लेंगे square root तो हम इसको ऐसे root लगाएगे और लिखेंगे अंदर x minus y का whole square is equal to 0 पे भी square root ले ले लेजिए ठीक है ना बच्चो अब आप देख सकते हैं square root लिया है और ये two times है root में तो ये square root इससे क्या हो जाएगा हड जाएगा बच्चो यानि आपका क्या बच्चेगा x minus y और 0 का square root 0 को आप चाहिए जितनी बार लिख लें बच्चो कोई परक नहीं पड़ता है इसका मतलब हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 0 का square तो ये भी कड़ गया प्रिकि 0 का square तो 0 ही होता है इसका मतलब 0 का कोई मतलब नहीं है तो 0 root से क्या हो जाएगा बाहर हो जाएगा और आप देख सकते हैं आपका अंसार आ गया है x minus y कितना आएगा 0 आएगा है ना अच्चा question और easy भी है Thank you